सत्ष्याकाल दोस्तों, वेलकम टो डोर स्टैप एजुकेशन पॉइंट, उमीद करदां, तुसी सारे बहुत ही वधिया होने हैं, अज़ दी क्लास बेचापां, पैडागोजी दे, कुछ प्रशना नूँ डिस्कस करें जा रहे हैं, एक लास तोड़े, P.S.T.E.T.E.T.E.T. और दोस्तों, जिनने वी आपा प्रशन डिस्कस कर रहे हैं, एक लाड़े पिछले जड़े प्रशन ने जी उना विच्छो आए ने जड़े प्रिवेस येर ने, और तुसी इना प्रशना नो बहुत ही चंगे तरीके नाल सॉल्व करेंदी कोशिश करनी है, शो शुरू कर अज दे अपनी वीडियो नो, क्लास नो शुरू करन तो पहला चैनल नो सब्सक्राइब जरूर कर लियो, एंड इस क्लास नो लाइक भी कर दियो, पहला जड़ा प्रशन है जी, जेदे वेचे तो अड़े तो पुछया जा रहा है, चाइल्ड हैस दो अबल्टी टू अंडर और इस प्रशन्दा जवाब दो कि ए स्पेशियल इंटलियंसी है स्थानिक बुद्धी या फिर ऑप्शन बर भी इंटर पर्सनल इंटलियंस प्रस्पर बुद्धी या फिर ऑप्शन बर सी इंटरा पर्सनल इंटलियंस या फिर अंतर व्यक्तिकत बुद्धी या फिर सब्सक्राइब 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 फिर एबेल्टी रखता है उन्हों आपा इंट्रापर्सनल केंदे सेगे किसे एक स्टूडेंट ने कमेंट वेच भी लिखा सेगा कि सर जेकर आपा इन्हों याद करना या इंटर परसनल नों तुसी इन्टरनाशनल करनेक्ट कर दो मतलब कि आपा जदो इंटरनाशनल दी गा आजी अगले प्रशन ते अगला जड़ा प्रशन आजी गल किती जा रही है विच ओफ दा फॉलाइंग स्टेट्मेंट इस प्रपोजड इन्न नैश्नल एजुकेशन पॉल्सी दो हजार वी मान लोग पिया स्टेट वेस तो आड़े तो दो नाशनल एजुकेशन पॉल्सी संबंदत भी कॉशन आ गया तो अनों को बनावन दे कोई लोड नहीं है कि इस दे थुरू भी तोड़ी त्यारी हो सागती है सो एदे विच की गल किती जा रही है कि राश्ट्य शिख्या जड़ी निती है कि यह दो यार्वी विच हीठां देते कथना विचों किड़ा प्र सही है ऑप्शन बर भी विखो स्कूल शुड एंकरेज चिल्डरन टू लर्न एंड स्पीक इंग्लिश एस दियर फर्स्ट लेंग्वेज स्कूला नू बच्चेया नू अपनी पहली पाशा वज्जों अंग्रेज जी सिखन ते बोलन ली उत्शाहिद करना चाहिदा है या फिर ऑप्शन बर सी मल्टी लिंग्वलिजम हैज ग्रेट कोकुनेटिव बैनेफिट फ़र यंग स्टूरेंट्स बहु पाशा वबाद है का जड़ा ये नौजवान विद्यार्थियां लई बहुत वदिया बदात्मक लाब हुंदे है गया जिकर आपां मल्टी लिंग्व जम्दी गल कर दिया ऑप्शन बड़ी बैलिंग्वल अप्रोच कन्फ्यूज स्टूडेंट एंड हैंप लर्निंग कि ये जवाब सही होएगा दो पाशी पहुंच विद्यार्थिया नूँ जोंदी है आते सिखन वे चरकावट पहुंदी है ऑप्शन नमबर पहले नूब सब्सक्राइब करता दूसरी ऑप्शन चे लिखे हो या स्कूल शूड एंगरेज चिल्डर्ण टू लर्न एंड स्पीक इंगलिश एज दियर फर्स्ट लैंगवेज की स्कूल लानू बच्चया नू ना कि सिर्फ अंगरेज जी पाशा सिखन लेही एंगरेज करना चाहिदा है सो एग गाल भी गालता है क्यों गालता है अंगरेज पॉलसी इवन जिरियां पहला वड़ियां भी पॉलसी से गयां ओकी कर दियां से गयां ओं मल्टी लिंग्विजम ते बहु पाशाबाद ते जोर देता है उन्हांने सीनु वेखो मल्टी लिंग्विजम है जग्रेट को कुनेटी बैनिफिट फॉर यंग स्टूनेंट्स ए बहुत वदिया बदात्मक लाब मतलब यह प्रोवाइड कर दिया सान। यह जवाब तोड़ा सही है एंड आप आप आप्पाना प्रोच कन्फ्यूजर स्टूनेट्स एक आलता बिल्कुल गलत है ना कि बहुत पाशावाद हुनता है ता बच्चे नूँ शिती समझायां द बच्चे नूँ शेती समझ लाग जान दियां चीज जान सू ऑप्शन अंबर दे नूँ वी अलिमिनेट करता ऑप्शन अंबर तोड़ा सी जो आप सही है वेखत या अगली प्रशन ते जैन्डर रोल्स आर लेंग पूमिकामा हन कि ए लर्ण बिहेवियर हन विहार सिख लि या फिर जैनेटिकली डिटर्माइंड जैनेटिक तौरते निर्दारेत कीता हो या सो एदा सही जवाब की होगा जेकर आपा एदे सही जवाब दीगाल करिये जड़े जैन्डर रोल्स नुन देहेगे या अपने जैन्डर रोल्स मतलब यह कि अपना करना की है जिए मुझ सब्सक्राइब करें जैन्डर निर्दारेत कीते जा रहे है तो कि यह बाइलोजिकल भीएविर हो सागता या फिर आइनेट बिएविर हो सागता बिलकुल नहीं क्योंकि यह था नैचरली है ना नैचरली जैन्डर आपनों मिल्या होंदा ओ तो सेक्स होंदा अपना जैन्डर है या फिर कई सहकते जैन्डर नहीं कवाँगे ओ आपड़ जैन्डर रोल्स है ना यह लर्ण बिहेविर है इस खुड़ी ने इस तरह बिहेव करना इस अब की है लेंड बिहेवियर रिता है सो ऑप्शन नमबर एदा जवाब की होगा ऑप्शन नमबर तुसी ए लगाऊंगे क्योंकि बी सी ते डी एत है गिया जी हैरेडिटी नर संबंदित मतलब की जन्म तो ही आपनों मिलियाओं द निरंतर अते व्यापक मुलांकन दा मुख टेचा की है एदेवारेद सो तू कंपेर स्टूडेंट परफॉर्मेंस विद वन अनदर और पहली आप्शन चे लेक्या होया के विद्यार्थियां दे प्रदर्शन दी एक दूजे ना तुलना करन लई यह जदों आप्शन मैं पड़ रहा में ते नेगटिव लागरिया तो अन्नों क्यों जाला गरिया ओप्शन नमबर भी वेखो तू असे से चिल्डर्स अंडेट्सेंडिंग और मोडिफाइद करिकलम एंड पैड़ागोजी फॉर स्टूडेंट्स बच्चेयां दी समझ दा मुलांकन करन ले अते विद्यार्थियां ले पाठ कर मते सिख्या शास्तर नों शोधन ले या फिर ऑप्शन नमबर सी टू असाइन रैंक टू स्टूडेंट एस पर देर प्रफॉर्मस की विद्यार्थियां नों उना दे प्रदर्शन दे अमसार रैंक करने दारित करन ले या फिर ऑप्शन नम कर दिया कि एजवाब गलत है क्यों गलत है क्योंकि आपा जदो भी इवेलवेशन कर दिया अपा सिर्फ ए नहीं वेख दे के बच्चे नूँ पास या फिल करना या कोई भी आपा इवेलवेशन कर दे आप पैड़ा को जी बेचे ऑप्शन नमबर आप डी नूथा करांगे उनानु कावंफ गयरत होंगे या फिर टो असाइन रैंक्स की विदैर्थियान उना दे प्रदर्शन देंसार सिर्फ ने रैंक नेट दारत करतांगे सो ऑप्शन निबर सी भी गलत है क्यों गलत है दिवारेवारे भी आपा गल कर लानिया पहली आप्छन वेज कंपेर दिक और जी बी नो वेखिये ते ए तो जवाब तो अड़ा सही है क्यों सही है क्योंकि जदो भी आपा कंटिनुवस एंड कॉंप्रिहेंशन दी गाले कर देया आपा बच्चे दी असेस्मेंट कर देया ओधी चिल्डर्स अंडर्स्टेंडिंग एंड मोडिफाइद करीकुलम ए ज़्यादा जोर दितता जानदा है तो अप्शन नमबर तुसी बीन जड़ा है जी ओ तुसी लगाओंगे टेक ते अपा चाल देया जी अगले प्लेशन दे अगला जड़ा प्लेशन है जी बिफोर डिसाइडिंग एन असेस्मेंट एंड मैथड फॉर हर क्लास वर्ट और फांबे टीचर ने ते ओनु केडियां गलना दात्या आं रखना पोगा अपनी क्लास लई भिदी दा फैसला करन दू परना अदे आपक नों केडियां सारे जान रखना चाहिदा है दो सो की जवाब होईगा जी एदे वेचना चार ऑफ्शन दित्त होया और लास्ट पुछ से होया कि इना विचो दसो केड़ी केड़ी आप्शना सही ने पहली आप्शन में को हुई इस गोईंग तो यूज दा रिजल्ट बसाइड मी मेरे तो लावा नतीज्यां दी वर्तों कौन करेगा option number B what is the best way to find out learning curve of individual students की वक्ती गत विद्यार्थियां दे सिखन दे वक्रादा पता लगाओं ता सब तो वधिया तरीका की है या फिर what method would help me to reflect on my pedagogy केड़ी विदी मेरी सिख्या शास्तरे विचार करन विच मेरी मदद करेगी option number D which method would help the level and segregate student की विद्यार्थिया नो लेबल लगोना थे वक्त करन ली केड़ा तरीका मदद करेगा लास्ट अप्शन वेक्षो एक गलत तुसी ना गलत क्यों है गिया इदे विच बच्चान वख्रा वख्रा करके बठाओं नदेगाल किते जा रिया जिकर आपा बच्चान वख्रा करके वठांगे ते किते नंए थे विच ना आप आपका पहला ते A या फिर D हो सागदा जे दे वेच दूसरा तीसरा या फिर पहला दूजा हो सागदा उन पहले जवाब नूँ वेखिए पहला पहली जड़ी ऑप्शन है गिया Who is going to use the result beside me So, 1 एगाल ठीक है न कि आपां बच्चे ली अच्च में ऐस्समेंट अगेरा कर रहे हैं कि आपां व्यकतिकत विद्यारति कि या थे सिखन दे वकरा दा पता लगओंड कि दे सब तो वदिया तरीकर है गा जी सही है ठीक है ना option number तो अड़ा second भी सही है थे three भी सही है कि which method would help me to reflect on my pedagogy के दे विचों जड़ा केड़ा method हैगा जड़ी केड़ी वीधी मेरी सिख्या शास्ते विचार करने वेच मेरी मदद करेगी so option number second and third जवाब सही है and yes according तो अड़ा option number A is the right answer चाल देया जी अगले प्रेशन ते inclusive education implies that समा वेशी सिख्या दा मतलब की है EWS economically weaker section quota भी made available only in government school EWS आर्थिक तौर्थे कमजोर section quota सिर्फ सरकारी स्कूला विच ही अपलब करवाया जावे option number B student with disability should be placed in special schools की अपाहिज विद्यार्थिया सिर्फ विशेश स्कूल ना विच ही रख्या जाना चाहिदा है option number C only English भी taught in government school सरकारी स्कूल ना विच सिर्फ अंगरेजी ही पढ़ाई जावेगी option number D all children irrespective of their abilities we provide quality education की सारे बच्यानों उना दे योगता दी परवा की ते बिना मेरी जड़ी सिख्या है गिया ओ प्रदान किती जावे सो इधा जड़ा सही जवाब है जदो भी आपा इंक्लूजीव एज्योकीशन दी गल कर दे या इदे वेच आपा ना अपने सिस्टम चेंज करें दी गल कर दे या सिस्टम चेंज करन दपाव है कि मान लोग कोई होजा स्पेशल बच्चा अपने स्कूल विच आगया दाखला लेंड लई ते अपा की करांगे अपा उन्हों दाखला देन तो मना करांगे कि नहीं वही तेरे लिए जड़ी फैसलिटी है गया साथ स्कूल चे ता है नहीं आ अपा देरे दाखला नहीं करना एक अल बिल्कुल नहीं करनी आपा अपाना उन्हों एहाव जा इंफ्रास्रक्षर प्रॉइड करांगे मानलों अपने स्कूल विच कोई प्रॉब्लम है या या फिर ओधे अकोर्डिंग इन्वार्मेंट नहीं बने होया ते आपा किते ना क मतलब किते नहीं किते ओदे ले ना थल्ले क्लासा अरेंज कितिया जान अपने सिस्टम वे चेंज लियांदे जान मतलब कि ऑप्शन नमबर डी है ना ओल चिल्डरन कि उना दिया आइबल्टीज की ने ए मैटर नहीं करदा तुसी उन्हानों प्रॉइड़ क्वाल्टी एज नहीं गल किती हैं दी एथे लेक्या हो या ऑप्शन अबर भी स्टूड़न्ट विद डिसेबर्टी शुडबी प्लेज इन स्पैशल स्कूल एक अंसर्ट पहला चाल दांदा सगया कि स्पैशल सूल स्कूल बना दो जी उना बच्च्यां लई हुनता इन्क्लूसिव आप सही है ते आपा चाल दियां अगले प्रशन थे दो स्टेट्मेंटा देतियां हूं या ने एक अता है गिया असर्शन एक है गिया रिजन पहली ऑप्शन पढ़ लाने आजी पहली जड़े असर्शन है गिया वाइल टीचिंग टीचर शूड यूज यूज वराइटी सब्सक्राइब टीचिंग दावा है कि प्रण दे समय एक अध्यापक नूँ अध्यापन दे संदर्ब नूँ दर्शौन ले कई तरिक्यां दी वर्तों करनी चाहिए है दीजन लेक्या हूया टीचर नीटू अड़ेप्ट देर पेड़ागोजी तू सूड दे डावर्स नी इदी करेक्ट एक्स्प्लेनेशन है गी या एदी मतलब ए कि जो कुछ असर्शन एच लिख्या हूया ओ गल्द कीती हुई है और ओदा जड़ा रीजन है गा मतलब कि ओनू जस्टिफाई कर दिया सेकंड स्टीट्मेंट कि ये गल्द सही है मतलब पहली ऑप्षिन वे इस त जोरी ए मतलब की असर्शन सही है और गलत है या फिर बोथ ए ते आर दोनों ही गल्द है कि जबाब हुगा जी एदा आप आप्षिन नों द्वारा वेख लेने या कि जदो अब आप आप पड़ा आरे होने या टीचर नों की करना चाहिदा है उन्हों वराइटी ओब वेस बहुत जड़े तरह तरह दे जड़े तरीके ने किसे भी मतलब टॉपिक नों समझाओ ले उन्हादी वर्तों करनी चाहिदी या तो एगल ठीक लिखी होई है यहां भी बिलकुल करनी चाहिदी है और क्यों करनी चाहिदी है यहां कारण लेखिया हुगा टीचर नी टू इपलिमेंट करना ही पहुगा अडप्टेशन करनी ही पहणी यहां क्योंकि जड़े लग लग तरह दे बच्ची हों दे यहां उन्हादी सेकोलोजी समझाओ लेए उन्हानू चंगे तरीके नाल समझाओ लेए अपानू ए गाल करनी पहन दी यहां वी आपानू देती हुए आ दो में ए दी जड़ी आ वाड़ी जड़ी है गिया ए दी करेक्ट एक्स्प्लेशन ने गिया आ असर्शन दी आप्शन नंबर एथे की जवाब तो अड़ास ही होएगा बोथ A and R are true and R is correct explanation of A अगले प्रशन दे चाल दे हाजी अचाल दे हाजी अचाल दे हाज कि ओनों लिखन वेच दिक्कत हो रही है शी आल्सो एक्स्पीजेंस अचालेंज इन फार्मेशन ओफ अल्भाबेट एंद स्पेसिंग और दे इस करेक्टरिस्टिक्स हिंट्स ट्वार्ड विच ओव दे फॉलाइंग लर्निंग डिसेबल्टी एक बच्चे नू लिखन वे डिस्लेक्सिया ओप्शन नमबर बी डिस्ग्राफिया ओप्शन बरसी डिस्कल्कुलिया या फिर ओप्शन बड़ी अटेंशन डिफिट हैपर एक्टिविटी डिस ओडर एक बच्चे नूना लिखन वेच प्रॉब्लम आ रही है तेहुन तुसी दसो कि जेकर दों आपा ल डिस्लेक्सिया रीडिंग और राइटिंग वेच दिक्कत आ रही है तो डिस्लेक्सिया था चलो नहीं होगा डिस्ग्राफिया होगा जवाब कि बच्चे नूना लिखन वेच प्रॉब्लम आ रही है ओप्शन नमबर तुसी बीन कर लो डिक डिस्कल्कुलिया मैथ नाल बच्चे जिदो टेक के नहीं बैठ दे इदिगाल किती हैं ठीक न मतलग कि उन्हादा कंसेटेशन नहीं बंदा हूं था वेख दे आजी सेकंड लास्ट प्रेशन नूँ तू कैटर टू इंडिवेज़वल डिफरेंस अमंग्ग स्टूडेंट और टीचर शोड विदे आर इंस्ट्रक्शनल मेथर्ड एंड युनिफर्म वेज अफसेस्मेट मैयारी हदायतां दे तरीक्यां आते मुलांकन दे एक सार तरीक्यां दी वर्तो करो ओप्शन नूबर भी जूज अ वरायटी ओपेडल गोजिकल अप्रोचेज एंड मेंस अफसेस्मेंट वक्ष वक्ष शास्त्रियां पहुंचा आते मुलांकन दे साधना दे वर्तो करो ओप्शन नूबर सी यूज यूनिफर्म पेडागोजी टू एंशूर मेमोराइजेशन और फोकस ऑन समेटिव असेस्मेंट यादनू यकीनी बनौन ली एक सार सिख्या शास्त्र दी वर्तो करो अते संखे मुलांकन दे त्यान के इंद्रत करो या फिर ऑप्शन बढ़ी इनक्रीज द नंबर ओपेपर पैंसल टेस्ट एंड फोकस ऑन री कैल कि सिर्फ पेपर पैंसल टेस्ट दी जड़ी गिंटी है कि या वो वदा दो सो तु आनू की लगदा है कि एधा जड़ा ज़वाब है गा जी सही होवेगा तुसी मढ़ जा सोच के वेखो इधा जड़ा सही जवाब हैगा कॉशन नू समझे दोबारा कि आप बच्चे आदे जड़े इंडिवेजवल डिफरेंस होंदे ना उन्हान नू त्या आन देवेच रखना या ते टीचर नू की करना साहिधा है एक अध्य आपनू कि पहली ऑपेचा घ legga होया कि तुसी योरीफ ड्क जटा अब्नात अबेकि या या मैडिहा आथा तरीकिया देगित मुलंकर्द को में तरीकए नदाप साइसेस्चमेंट कर सकते हैं नहीं कर साकते हैं न मतलब एक को तरीके नाड़ा पसार रनुपड़ावी नी साकते हैं तो option number A नहीं होएगा सही option number B वेखो variety of use a variety of pedagogical approaches and means of assessment की वक वक सिख्या शास्त्रियां पहुंचा आते मुलांकन दे साधना दी वर्त करो तो एक question इस जवाब मैंनों ठीक लग रहा बट फिर भी आपा धोर option आणों वेखते हैं use uniform pedagogy एथे भी uniform pedagogy दी गल कीती गई है ensure memorization and focus on summative assessment एक जवाब गल्त है जी एथे memorization दी गल कीती जा रही है uniform pedagogy दी गल कीती जा रही है एथे last day सिर्फ pencil test दी गल कीती जा रही है ये भी गल्त है बट option number तो अड़ा जड़ा B है A सही है क्योंकि एदे विच आप वक्ष वक्ष तरांद जड़े pedagogical approaches ने बच्चिया दिया नीड्स दे according ओ दी वर्तो करांगे option number B नो तुसी कर लो जिटे कते आपा चाल दिया जी अगले प्रशन दे which of the following is an essential characteristics of creativity हीट लेख्या विच्चों केड़ी रचनातमक्ता दी एक जुरूरी विशेषता है रचनातमक्ता दी गल कीती जारिया creativity दी की a divergent thinking है वक्री सोच या फिर option number B impulsiveness अब एक शीलता या फिर option number C centration in thought सोच विच केंदरित या फिर option अबड़ी Convergent thinking एक सार सोच सही जुआ वेखो जी जदो भी आपा creativity दी गल कर देया creativity नो हमेशा ही आपा divergent thinking नाल relate कर देया मतलब एक ही जड़े creative person हों देया ना ओड़े बरजन thinking वाले लोकों देया जेकर तुसी उनानों एक प्रेशन पुछ दीयों एक प्रेशन पुछन दे नाल ओ तो आनों किनने सारे जुआब देने बड़े creative thinking वाले divergent thinking वाले लोकों वी सही जवाब देयाँगे परो आव दी understanding नाल जवाब देयाँगे एंड उदा जवाब वी उना दा वी जवाब होगा सही होगा के ते ने के creativity भी वेखन मिल दिया है तो एदा ज़वाब की सही होगा एदा जड़ा सही जवाब है जी divergent thinking वक्री जड़ी सोचे गी है एदा इस जवाब सही है एद इस दे नाल ही आपने आज दे प्रशन खतम हुंदे ने चैनल ते नमियों इस वीडियो नो पहली वार वेख रही हूँ ती जड़ा सब्सक्राइब वड़ा जड़ा लाल जाए बटन है गा ना उनता चलो ब्लैक जाओ गया इनू आपा चीज नी करदांगे जड़ा रैट आने नो ब्लैक करदांगे एनू सब्सक्राइब ज़ूर कर लिए एक जड़ा लाइक दा बठन है गाजी इनू भी प्रेस कर देओ वीडियो नू शेर भी कर देओ और दोस्तों इसे तरह ही जड़ा आव दा प्यार है गाजी ए तुसी शो कर दे रहो असी वी तान रेगुलर बेसिस दे वीडियो बढ़ां दे रमां के जिमें मैं प प्रमोड करना आप आप आवी की कर रहे हैं आपा तो उन्हों जड़े दो चार जड़े कोशन हो देया डिले देयो करवादी देया बाके पढ़ना तो सी आवदा हुंता है एंड को जो साथ ही मेरे पुछ दे हुंदी है कि सर की ऐसी सिर्फ यूटूब वीडियो नाड़ी कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हो जी यूटूब ते नेट ते काफी सारा जड़ा मिटीरियल है गा जी तो उन्हों मिल जानदा है सो मैंनों नहीं लगदा कि तो उन्हों को यह दर उदर कोर्स बगरा लेन दी लोड हुं दी है वो भी इनने बेसिक एक्जाम लई सो होने चलो तो अपां ज्यादा गला नहीं कर दे किसी होर दिन गला करांगे सो इस दिन आड़ी वीडियो नो करते हैं खतम थैंक यू सो मच फूर वाचिंग गॉड ब्लेस यू वाल